kisan vikas patra भारत सरकार की बहुत ही महत्वपूर्ण और महत्वाकांक्षी योजना है। Post Office में बहुत सारे लोगों ने तो सिर्फ अकाउंट ही इसलिए खुला रखा है ताकि वो kisan vikas patra से जुड़ पाए। आपको बता दें, कुछ यूट्यूबर्स kisan vikas patra को लॉटरी की तरह बता रहे हैं, भ्रामक करके बता रहे हैं कि आपके पैसे डबल हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, वो हो जाएंगे। लेकिन आपको पैसे लगाने से पहले हर एक टर्म एंड कंडीशन को समझना चाहिए कि ये स्कीम सच में आपके लिए अच्छा है या नहीं है। तो चलिए वीडियो को आगे देखते हैं और समझते हैं kisan vikas patra के एक एक टर्म एंड कंडीशन, इसके फायदे और इसके नुकसान के बारे में। ये बात तो हम सभी को पता है कि kisan vikas patra में एक निश्चित अवधि के बाद हमारे पैसों को डबल करके दिया जाता है, लेकिन आपको इसके इंटरेस्ट रेट का भी पता होना बहुत ही जरूरी है। पहले जो इसका इंटरेस्ट रेट मिल रहा था वो था 6.9%, लेकिन सरकार ने इसे बढ़ाकर अब कर दिया है 7.2%। आपको बता दें, जिन्होंने साल 2019 और 20 में पैसे जमा किए वो अभी जबरदस्त फायदे में है। ऐसा इसलिए क्योंकि उस समय जो इंटरेस्ट रेट चल रहा था वो था 7.6%। तो इंटरेस्ट रेट हमेशा बदलते रहता है kisan vikas patra का, और इसका अपडेट हम आपको इसी चैनल पे देते रहते हैं। अभी मैं आपको एक एक करके kisan vikas patra के 8 फायदे बताने जा रहा हूं। इन आठों फायदों को सुनने के बाद आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको kisan vikas patra में जुड़ना है या नहीं जुड़ना है। सबसे पहला फायदा है निश्चित रिटर्न। जो भी पैसा आप जमा करोगे उस पर 100% निश्चित रिटर्न मिलेगा। कोई भी ऐसा चीज नहीं होगा कि आपका पैसा घट जाएगा या फिर कुछ डिफरेंट चीज हो जाएगी, आपका पैसा गारंटेड मिलेगा। दूसरा है जोखिम रहित। सेंट्रल गवर्नमेंट post office को ऑपरेट करती है, इसीलिए आपका पैसा 100% जोखिम रहित है। कई लोग आपको बोलेंगे कि इस स्कीम से अच्छा है कि आप अपना पैसा म्यूचुअल फंड में लगा दो, आप अपना पैसा शेयर में लगा दो, लेकिन बिलीव कीजिए kisan vikas patra जो है 100% जोखिम रहित है, 100% आपके पैसों को डबल करके ही मिलेगा। तीसरा सबसे अच्छा चीज क्या है कि सीमा रहित जमा, मतलब कि कोई भी सीमा नहीं रखी है सरकार ने। कोई भी व्यक्ति 100 के गुणांक में, मतलब 1000 रुपए से लेके अधिकतम कितने का भी kisan vikas patra ले सकता है, सरकार ने इस पर कोई रोक टोक नहीं रखा है। उसके बाद नॉमिनी बनाने की सुविधा, मतलब आप अपने kisan vikas patra अकाउंट में किसी भी व्यक्ति को नॉमिनी बना सकते हो। इसके बाद लॉन्ग टर्म रिटर्न को समझना चाहिए आपको। kisan vikas patra इसीलिए इतना पॉपुलर है कि आपके पैसे वो 10 साल के लिए लेता है और 10 साल के बाद जितने भी मूल्य को आपने जमा किया है उसको डबल करके आपको देता है। उसके बाद समझिए कि मैच्योरिटी के पूर्व अगर आप पैसा निकालना चाहते हैं, 2-3 केस सरकार ने ऐसे भी कंडीशन बनाए हैं कि उस कंडीशन में आप अपने पैसे निकाल सकते हैं। आप अपना kisan vikas patra जो है दूसरे व्यक्ति के नाम पे भी ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर आप एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं तो आप अपना पोस्ट ऑफिस अकाउंट भी ट्रांसफर कर सकते हैं। ये सारे फायदे थे kisan vikas patra के। इन सारे फायदों को सुनने के बाद अब आप डिसाइड कीजिए कि आपको kisan vikas patra लेना है या नहीं लेना है। अब हम लोग समझेंगे कि और इसके टर्म एंड कंडीशन क्या है और लास्ट में मैं बताऊंगा कि इसके कुछ डिमेरिट्स हैं, वो क्या क्या है।
अकाउंट कौन खुलवा सकता है किसान विकास पत्र का? तो आपको बता दें, कोई भी एडल्ट व्यक्ति जिसकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है वो अकाउंट खुलवा सकता है। 10 साल से ज़्यादा का बच्चा जो सिग्नेचर करने जानता है वो भी अकाउंट खुलवा सकता है और पैसे जमा कर सकता है किसान विकास पत्र में। इसके अलावा सरकार कहती है कि अगर कोई बच्चा मानसिक रूप से कमज़ोर है और उसके माता पिता उसके नाम पर kisan vikas patra खरीदना चाहते हैं तो उस कंडीशन में उनके गार्जियन भी खरीद सकते हैं। पति पत्नी एक साथ ज्वाइंट अकाउंट भी खोल सकते हैं, दो व्यक्ति एक साथ ज्वाइंट अकाउंट खोल सकता है या फिर तीन व्यक्ति एक साथ ज्वाइंट अकाउंट खोल सकता है। सरकार चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग किसान विकास पत्र से जुड़े, इसीलिए सरकार का कहना है कि हमने किसान विकास पत्र में न्यूनतम राशि 1000 रुपये रखा है और अधिकतम की कोई सीमा नहीं रखी। मतलब 100 के गुणांक में 1000 रुपये, 2000 रुपये, 5000 रुपये या फिर 6000 रुपये, जो भी रकम 100 के गुणांक में होगा वो आप जमा कर सकते हैं किसान विकास पत्र में। और एक क्वेश्चन कॉमन है जो लोग पूछते हैं कि एक व्यक्ति कितना kisan vikas patra ले सकता है, तो आपको बता दें इसके लिए भी कोई सीमा नहीं है। अब पहले तो ये पासबुक मोड में मिलता था, एक सर्टिफिकेट जारी किया जाता था, लेकिन अब सरकार ने इसमें बदलाव कर दिया। अब आप ऑनलाइन Post Office के वेबसाइट पे भी अपने अकाउंट में लॉगिन करके kisan vikas patra खरीद सकते हैं। मतलब इसका ई रूप जारी कर दिया गया है। अब कोई भी व्यक्ति कितना भी kisan vikas patra खरीदना चाहे तो वो खरीद सकता है। इसको ऐसे समझिए कि अगर एक व्यक्ति मंथ में 30 दिन में 30 नए kisan vikas patra खरीदना चाहेगा तो भी वो खरीद सकता है। इसके लिए भी कोई रोक टोक नहीं है। अगर आप kisan vikas patra लेने की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये बात की जानकारी होनी चाहिए कि सरकार जो है 4 तरह के किसान विकास पत्र देती है। एक है 1000 रुपए का किसान विकास पत्र, दूसरा देती है 5000 रुपए का किसान विकास पत्र, तीसरा देती है 10,000 रुपए का किसान विकास पत्र और चौथा किसान विकास पत्र जो होता है वो 50,000 रुपए का होता है। 50,000 रुपए से अधिक का किसान विकास पत्र नहीं आता है, तो अगर आपको 55,000 रुपए का किसान विकास पत्र लेना है तो उस कंडीशन में आपको एक 50,000 का लेना होगा और दूसरा 5,000 का। इस तरह से आप किसान विकास पत्र जितना मन करे उतना खरीद सकते हैं। अब ये समझते हैं कि अगर बीच में कोई कंडीशन ऐसा आ गया तो हम पैसे कैसे निकाल सकते हैं। इसके लिए सरकार कहती है कि 3 कंडीशन में आप अपना पैसा निकाल सकते हो। सबसे पहला कंडीशन, खाते धारक की अगर मृत्यु हो जाती है तो उस कंडीशन में निकाला जा सकता है। दूसरा कंडीशन, अगर मजिस्ट्रेट जो है kisan vikas patra जब्त कर लेता है तो उस कंडीशन में आपके पैसे निकाले जा सकते हैं। और तीसरा कंडीशन जो होता है कि 2.5 साल पूरा होने के बाद, अगर 2.5 साल पूरा होने से पहले आप 1 साल के अंदर पैसा निकालोगे तो आपको ब्याज दर भी नहीं मिलेगा और हो सकता है आप पे पेनल्टी भी लगाई जाए। और अगर आप 2.5 साल पूरा होने के बाद अगर पैसा निकालोगे तो आपके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगेगी और आपको ब्याज दर भी पूरा मिलेगा। ये थे टर्म एंड कंडीशन मैच्योरिटी से पहले पैसे निकालने की। सरकार kisan vikas patra खरीदने के लिए 3 योग्यताएं शर्त रखती है। सबसे पहला शर्त यही कहती है कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए, आप एडल्ट होने चाहिए तो आप खरीद सकते हैं, आप वयस्क हैं तो आप खरीद सकते हैं। इसके अलावा नाबालिग या फिर मानसिक रूप से कमजोर बच्चों के लिए उनके अभिभावक का साथ होना बहुत ही जरूरी है, उन्हीं के सिग्नेचर पे वो kisan vikas patra खरीद पाएंगे। हिंदू अविभाजित परिवार जिनको कहा जाता है या फिर अनिवासीय भारतीय NRI जो होते हैं, ये लोग kisan vikas patra में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। आप समझते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट पेपर्स चाहिए आपको kisan vikas patra खोलने के लिए। अगर आपके पास अभी तक एक भी kisan vikas patra नहीं है और आप खरीदना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपके पास ये सारे पेपर्स होने चाहिए। सबसे पहले आपके पास होनी चाहिए आइडेंटिटी प्रूफ करने के लिए, उसके लिए आप आधार कार्ड और या फिर वोटर आईडी कार्ड जमा कर सकते हो या कोई भी पहचान पत्र जमा कर सकते हो। उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। पता प्रमाण पत्र के लिए आप अपना बिजली बिल का कॉपी जमा कर सकते हो, राशन कार्ड जमा कर सकते हो या किसी बैंक के पासबुक का फर्स्ट पेज जमा कर सकते हो। जन्म तिथि के प्रमाण पत्र के लिए आप जो है अपना कोई भी 10th का मार्कशीट या फिर 12th का मार्कशीट या स्कूल का आइडेंटिटी कार्ड यूज कर सकते हो। ये सारे इंपॉर्टेंट पेपर्स थे जो आपको होने चाहिए आपके पास kisan vikas patra से जुड़ने के लिए। इसके अलावा अगर आपने Post Office में अकाउंट खुलवा लिया तब तो और बेस्ट है, आप डायरेक्ट Post Office के इंटरनेट बैंकिंग में लॉग इन करके kisan vikas patra खरीद के वहां से डाउनलोड कर सकते हो। ये था प्रोसेस kisan vikas patra में सारे डॉक्यूमेंट्स का। अब ये समझते हैं कि कहां से हमको kisan vikas patra मिलेगा। kisan vikas patra आप Post Office से कहीं भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा 3 प्राइवेट बैंक है जो kisan vikas patra दे रहे हैं। सबसे पहला बैंक है ICICI bank, दूसरा बैंक है HDFC bank और तीसरा बैंक है एक्सिस बैंक। आपको बता दें सरकार ने अब ई मोड में kisan vikas patra देना स्टार्ट कर दिया है। मतलब अब आप ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा भी kisan vikas patra ले सकते हैं। इसको लेने का दो तरीका है, या तो आप इलेक्ट्रॉनिक मोड से जाइए, इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन कीजिए और kisan vikas patra खरीद लीजिए। और दूसरा मोड कहा जाता है पासबुक मोड। पासबुक मोड में आपका खाता होना चाहिए बैंक में, इन तीनों बैंक में, या तो ICICI, HDFC या फिर एक्सिस या फिर सबसे अच्छा Post Office, इनमें खाता होगा। वहां जाकर आप अपना बोलते हैं कि हमें kisan vikas patra में जुड़ना है, वो आपको एक फॉर्म देते हैं, उस फॉर्म को आप भरते हैं और आपके राशि को काट लिया जाता है। अब हम लोग सबसे जरूरी चीज को समझने जा रहे हैं kisan vikas patra के, वो है कंपाउंड इंटरेस्ट का खेल, कि कैसे किस तरह से इंटरेस्ट मिलता है और किस तरह से इसका कंपाउंडिंग किया जाता है। इसमें kisan vikas patra के ब्याज दर के गेम को समझना बहुत ही जरूरी है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो भी राशि आप जमा करोगे उस पर आपको 7.2%, अगर आप अभी खाता खुलवाते हो तो 7.2% के दर से आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा। जितना भी आपका इंटरेस्ट रेट बनेगा पूरे साल, साल के अंत में वो आपके अकाउंट में जोड़ दिया जाएगा और नेक्स्ट ईयर अगले साल जो है आपको चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा। मतलब आपका जो ब्याज मिला है पिछले साल उस पर भी आपको ब्याज मिलेगा। आपको एक चीज और समझना जरूरी है कि kisan vikas patra में आप जिस समय जुड़ोगे और उस समय जो आपका इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा वही चलता रहेगा। जैसे 2019-20 में अगर कोई व्यक्ति जुड़ा है और उस समय इंटरेस्ट रेट 7.6% था, तो उसको 7.6% ही इंटरेस्ट रेट मिलेगा पूरे 10 साल तक। अगर आप अभी जुड़ोगे आपका इंटरेस्ट रेट 7.2% है तो पूरे अगले 10 साल तक इंटरेस्ट रेट बढ़े या घटे उससे कोई मतलब नहीं है, आपको इंटरेस्ट रेट जो मिलेगा वो 7.2% ही मिलेगा। अब ये समझते हैं कि जो लोग टैक्स भर रहे हैं उनको किस तरह का फायदा होता है kisan vikas patra से। kisan vikas patra के टैक्स छूट के नियम को समझना होगा आपको। सबसे पहले ये समझिए कि kisan vikas patra में आपको किसी भी प्रकार का टैक्स छूट नहीं मिलता। इसमें जमा करने वाली राशि पे आपको धारा 80C के तहत भी टैक्स छूट नहीं मिलता। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि इस पे अगर टैक्स छूट लेना हो तो वो कैसे लिया जा सकता है। आपको बता दें, आप जो है फॉर्म 15G और फॉर्म 15H भर के इसके टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। अब कई लोग ये सोच रहे होंगे कि जो राशि हम जमा करेंगे उस पे हमें टैक्स लग जाएगा, मतलब वो राशि जब मैच्योर होके हमें मिलेगा, 50,000 जमा किया, 1 लाख रुपए जब हमें मिला तो उस पे सरकार टैक्स काट लेगी। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो भी राशि आप जमा करोगे उस पे सरकार हर साल आपके ब्याज दर में से टैक्स काटते जाएगी। इसीलिए जब आपकी राशि आपको मैच्योर होके मिलेगी, जब आपकी राशि आपको कंप्लीट होके मिलेगी, उस समय आपको कोई भी तरह का टैक्स चुकाना नहीं पड़ेगा। पूरा राशि आप घर ले जा सकते हो, आपको टैक्स बेनिफिट यही मिल रहा है इसमें। इसके अलावा आप फॉर्म 15G और फॉर्म 15H भर के टैक्स बेनिफिट ले सकते हो। अब बात करते हैं kisan vikas patra के सबसे बड़े डिमेरिट के बारे में, सबसे बड़ा नुकसान के बारे में। सबसे पहला नुकसान तो इसका यही है कि इसमें पैसा हमारा बहुत दिन के लिए लॉक हो जाता है। मतलब इस तरह से समझिए कि 10 साल के लिए आप पैसा दे रहे हो सरकार को और 10 साल बाद आपको सरकार क्या दे रही है, तो पैसे आपके डबल करके दे रही है। लेकिन इस 10 साल के बीच में क्या होगा, कब आपको पैसे की जरूरत पड़ गई, 2.5 साल के बाद जरूरत पड़ता है तो आपको इंटरेस्ट सहित मिल जाता है। लेकिन ये बहुत ही लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, मतलब बहुत ही स्टेबल माइंड चाहिए इस तरह के इन्वेस्टमेंट को करने के लिए। आपके पास एक्स्ट्रा पैसा हो तभी आप इस तरह का इन्वेस्टमेंट कीजिए जिसमें आपके पैसे 10 साल के लिए फंसे। ये पैसे ये जो है ना, ये मेनली उनके लिए है जो ओल्ड एज सिटीजन है और वो चाहते हैं कि अपने पैसे को अभी जमा कर दे और 10 साल बाद मेरे बच्चे जो है इसका बेनिफिट उठा सकें, तो उनके लिए ये बेस्ट है। या फिर वो लोग जो एक छोटे छोटे रकम को जमा करना चाहते हैं, मतलब ये समझिए कि कोई व्यक्ति है जिसकी रोज की कमाई जो है 300 रुपए है, या फिर रोज की कमाई किसी व्यक्ति की जो है 1000 रुपए है, वो चाहता है कि रोज जो है हम 2000 रुपए, रोज हम 1000 रुपए का ये खरीद ले, kisan vikas patra खरीद ले। तो इसी तरह से अगर वो रोज हजार हजार रुपए का भी kisan vikas patra खरीदते रहता है और उसको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, उसके आमदनी का एक छोटा सा हिस्सा ही जा रहा है, और 10 साल बाद तब तो लंबा चौड़ा रकम होगा उसके पास। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये प्रैक्टिकली हुआ है। राजस्थान के एक मिस्त्री भी हैं, मध्य प्रदेश का एक फल व्यापारी है, उसकी भी कहानी है कि उन्होंने भी किसान विकास पत्र ले लेकर पैसा जमा करते रहा, क्योंकि ये किसान विकास पत्र तो एक है, इस तरह के कई विकास पत्र हैं जो अलग अलग Post Office की योजनाओं में आते हैं। एक अभी नया भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम है महिला विकास पत्र, उसके बारे में भी मैं एक वीडियो बना के आपको बता दूंगा। गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स होगी, इस kisan vikas patra को रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो आपका, कोई भी मन में आपके सवाल हो, आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। गवर्नमेंट रिलेटेड जो भी स्कीम्स होती है, जो भी अपडेट होती है, जो आप तक नहीं पहुंच पाती, हम आपको इसी चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।